Bollywood की दुनिया बहुत अजीब है। यहाँ पे हीरो जो है बहुत लंबे समय तक फिल्मी दुनिया में बना रहता है, लेकिन हीरोइन आती है और चंद सालों बाद जो है वो Bollywood से गायब हो जाती है। ऐसी एक एक्ट्रेस हुआ करती थी आयशा जुल्का, जिन्होंने सलमान खान, अक्षय कुमार, आमिर खान जैसे बड़े-बड़े एक्टर्स के साथ काम किया, इनकी हिट फिल्मों में काम किया। आ, ये सभी एक्टर्स आज भी Bollywood में बने हुए हैं, लेकिन आयशा जुल्का जो है गुमनामी के अंधेरे में गुम हो चुकी हैं। अभी जो है वो फिल्मों में कभी दिखती भी हैं। 2018 में वो एक फिल्म में नज़र आई थी, लेकिन वो फिल्म में माँ का रोल करती हैं और ऐसी फिल्म में आती कि उनका आना जो है किसी ने नोटिस भी नहीं किया। नब्बे के दशक में एक चुलबुली क्यूट सी आ, कह सकते हैं एक्ट्रेस हुआ करती थी आयशा जुल्का। आयशा जुल्का ने अक्षय कुमार के साथ फिल्म खिलाड़ी में काम किया था, सलमान खान के साथ फिल्म कुर्बान में काम किया था, आमिर खान के साथ उनकी फिल्म आई थी जो जीता वही सिकंदर, जो कि बहुत हिट हुई थी। और आयशा के करियर, करियर में कह सकते हैं कि खिलाड़ी और जो जीता वही जो जीता वही सिकंदर जो है दो बड़ी हिट फिल्में रहीं, लेकिन इसके बावजूद वो Bollywood में अपना नाम बहुत लंबा नहीं बना पाई। आयशा जुल्का जो है उनका जन्म कश्मीर में हुआ था, उनका उनकी पढ़ाई लिखाई सब दिल्ली में हुई थी और बाद के दिनों में जो है वो मुंबई गई और वहाँ उन्होंने फिल्मों में काम करना शुरू किया। नब्बे के दशक में आयशा जुल्का ने कई फिल्मों में काम किया, लेकिन कुछ फिल्में ही जो ऐसी रहीं जिसके ज़रिए कह सकते हैं उनको लोग आज भी याद करते हैं। आयशा जुल्का का के अफेयर के भी बहुत चर्चे रहे। फिल्म खिलाड़ी के सेट पर जो है अक्षय कुमार आयशा जुल्का के प्यार में पड़ गए। उससे पहले अक्षय जो है पूजा बत्रा को डेट कर रहे थे, लेकिन खूबसूरत और बबली आयशा को देख अक्षय का दिल फिसल गया और पूजा बत्रा को भूल जो है उन्होंने आयशा जुल्का से दिल लगा लिया। आयशा इस रिश्ते को लेकर बहुत सीरियस थी और वो अक्षय से शादी भी करना चाहती थी, लेकिन उसके बाद जब फिल्म मोहरा के सेट पर अक्षय कुमार की नज़र रवीना टंडन पे पड़ी तो वो मस्त मस्त गर्ल की जादू से खुद को रोक नहीं पाए और यहाँ आयशा का दिल टूटा और अक्षय ने रवीना टंडन से दिल लगा लिया। इसके अलावा मिथुन चक्रवर्ती से भी उनका नाम जुड़ा, लेकिन जो मेन उनका जो सबसे ज़्यादा याद किया जाता है वो अक्षय कुमार के साथ। नाना पाटेकर के साथ भी उनकी कहानी बहुत कंट्रोवर्शियल रही। रवि मनीषा कोइराला जो है कभी वो नाना पाटेकर की ज़िंदगी में हुआ करती थी और जब आ, किसी एक फिल्म के सेट पर जब नाना और आयशा की मुलाकात हुई तो इन दोनों की दोस्ती बढ़ गई और कहा जाता है कि मनीषा कोइराला ने नाना पाटेकर और आयशा जुल्का को रंगे हाथों पकड़ लिया था और उसके बाद इन दो एक्ट्रेसेस के बीच जो है नाना पाटेकर को लेकर ज़बरदस्त लड़ाई हुई थी। बाद के दिनों में मनीषा जो है नाना के पाटेकर की लाइफ से चली गई और आयशा जुल्का कई सालों तक उनके साथ रही। फिर इन दोनों का भी ब्रेकअप हो गया। आयशा जुल्का जो है अब एक बिजनेसमैन से शादी कर चुकी हैं, हैप्पीली मैरिड हैं और वो अपना बिजनेस चला रही हैं। Bollywood की दुनिया से दूर हैं, बहुत ज़्यादा Social Media पे भी एक्टिव नहीं रहती हैं। और आयशा जुल्का की कहानी हम आपको बता रहे हैं कि नब्बे के दशक की वो मशहूर एक्ट्रेस भले ही अब फिल्मों में ना दिखती हों, लेकिन उनके जो फैंस हैं उस दौर में उन्होंने जो फिल्में की उसकी बदौलत वो आज भी लोगों के जहन में बसी हुई हैं।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें।
ताकि आप entertainment की कोई भी खबर मिस ना करें। चाहे Bollywood और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल, बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिब्रिटीज की डेटिंग, फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की gossip हो या कंट्रोवर्सीज, हर वीडियो मिलेगा E24 पर। तो फिर धमाकेदार entertainment के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए E24।